हेलो फ्रेंड्स तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ आलू और मटर की सूखी सब्जी जो बहुत ही चटाकेदार और बहुत ही चटपटी सी है। आप इसको बच्चों के लंच में या ब्रेकफास्ट में भी खा सकते हैं। तो चलिए आइए बनाना शुरू करते हैं आज की मज़ेदार और इजी रेसिपी को। इसको बनाने के लिए मैंने सबसे पहले लिए हैं यहाँ दो टमाटर, जिनको मैंने छील के बारीक बारीक काट लिया है। एक प्याज को बारीक काटा है, छह से सात लहसुन की कलियों को बारीक काट लिया है और दो इंच के अदरक के टुकड़े को भी बारीक करके काट लिया है। अब मैंने लिए हैं यहाँ दो उबले हुए आलू, जिनको मैंने छील लिया है। अब हम करेंगे आलू के छोटे छोटे पीसेस। पीसेस आप अपनी मर्ज़ी के अकॉर्डिंग कर सकते हैं, छोटे काटना चाहें या बड़े। मैंने यहाँ पे थोड़े छोटे साइज़ के आलू काटे हैं। अच्छे से मिक्स भी हो जाएँगे मसालों के साथ और थोड़े खाने में भी अच्छे लगते हैं छोटे छोटे पीसेस। तो देखिए दोनों ही आलूओं को मैंने काट लिया है और पीसेस को अलग अलग कर लिया है ताकि ये जो है मसाले के साथ भूनते टाइम आपस में चिपके नहीं। तो देखिए दोनों ही आलूओं को मैंने इतने साइज़ में कट कर लिया है। तो चलिए मसाला बनाना शुरू कर देते हैं। उसके लिए मैंने गैस के फ्लेम को ऑन करके रखा है कढ़ाई। मैंने यहाँ नॉन स्टिक का इस्तेमाल किया है, आप चाहें तो लोहे की कढ़ाई भी ले सकते हैं। फिर मैंने यहाँ डाला है दो बड़े चम्मच ऑयल, आप जो भी ऑयल खाएँ वो डालें। फिर यहाँ डाला है मैंने एक छोटा चम्मच जीरा और जीरे को अच्छे से भुन जाने दिया है तेल के साथ। फिर मैंने यहाँ दो लाल सूखी मिर्च का इस्तेमाल किया है, इससे फ्लेवर और टेक्सचर दोनों अच्छा आएगा। और डाल दिया है बारीक कटा हुआ लहसुन। लहसुन को ब्राउन होने तक हम अच्छे तरीके से भून लेंगे और जैसे ही हमारा लहसुन ब्राउन हो जाएगा हम इसमें डाल देंगे अपने बारीक कटे हुए प्याज और प्याज के साथ ही मैंने डाल दिया है यहाँ पर अदरक। तो चलिए अब ब्राउन होने तक हम अपने प्याज को भी भून लेंगे। तो जैसे ही हमारे प्याज जो है भूनकर ब्राउन हो जाएँगे, अब हम इसमें डालेंगे टमाटर और टमाटर को भी अच्छे तरीके से यहाँ प्याज और लहसुन के साथ, अदरक के साथ मिक्स करेंगे। साथ ही डालेंगे हम यहाँ पे स्वाद के अनुसार नमक, ताकि हमारी टमाटर जो है जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। और डाला है मैंने आधा कप पानी, ये भी इसीलिए डाला है ताकि हमारे टमाटर जल्दी पक जाए। पाँच मिनट के लिए इसको पकाएँगे तो देखिए पाँच मिनट के बाद जो है हमारे टमाटर जो है वो पककर जो सॉफ्ट हो चुके हैं। अब यहाँ बारी आती है और मसाले डालने की, तो मैंने डाला है आधे छोटे चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर। सारे मसालों को डाल के दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से मिक्स करते हुए पकाएँगे। फिर मैंने यहाँ पे दो बड़े चम्मच डाली है दही। दही से इसका जो टेस्ट आएगा ना दोस्तों वो बहुत अच्छा आता है, आप जरूर ट्राई कीजिएगा। दो से तीन मिनट के लिए पकाने के बाद मैंने यहाँ पे एक कप डाले हैं उबले हुए मटर और सारी चीजों को अच्छे से चलाते हुए पांच मिनट के लिए हाई फ्लेम पे भून लिया है। अब मैंने यहाँ डाले हैं उबले हुए कटे हुए आलू और सारी चीजों को अच्छे से मिक्स कर दिया है। तो देखिए बनकर तैयार है बहुत ही मजेदार sukhe aloo matar ki sabji. ऊपर से धनिया पत्ती डालकर हम इसको सर्व करेंगे। आप इसको गरम गरम रोटी के साथ या पराठों के साथ या पूरी के साथ भी खा सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कीजिए।